दोस्तों welcome to the Salil study group. I hope आपकी सीडीएस के बाद की छुट्टियाँ बहुत अच्छी चल रही होंगी, सारे बहुत अच्छी तरह से एंजॉय कर रहे होंगे। लेकिन अब उस चीज़ को ब्रेक लगाओ, क्योंकि हमारे पास सेकंड चैलेंज आ गया है और सेकंड चैलेंज का नाम है यूपीएससी का CAPF। हमने अभी तक Indian army ministry of defence के अंदर हमने देख लिया कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर रिक्रूटमेंट के लिए हम कितनी तैयारियां कर सकते हैं। अब गाइज हमारे पास सेकंड ऑप्शन आई है, that is the under military of home affairs, उसके असिस्टेंट कमांडेंट्स, उसके ऑफिसर्स की रिक्रूटमेंट का की नोटिफिकेशन आई है। इस वीडियो के अंदर मैं उस नोटिफिकेशन का एक जस्ट अ सिंपल रिमाइंडर देना चाहता हूं सभी बच्चों को कि तैयार हो जाओ, हमारे पास नया चैलेंज आ चुका है। इस वीडियो के अंदर I will be talking about broadly दो पेपर्स के बारे में बात करूंगा, जो इसके दो पेपर है, इसकी स्टार्टिंग डेट क्या है नोटिफिकेशन की, लास्ट डेट क्या है नोटिफिकेशन की, कौन-कौन सी एज लिमिट्स हैं जिसमें बच्चे अप्लाई कर सकते हैं और कहां अप्लाई कर सकते हैं, और बाकी की इसकी डिटेल्स की इंटरव्यू और मेडिकल और इनके मार्क्स कितने हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि इस पेपर को क्वालिफाई कैसे करना है, उसके लिए जैसे मैं हमेशा कहता हूं दोस्तों, हमें डेटा नहीं, आजकल सबसे ज़्यादा ज़रूरी guidance है, डेटा बहुत अवेलेबल है। उसके लिए सबसे पहले हम करते हैं जैसे हमने बाकी पेपर्स में किया, हमें प्रीवियस ईयर पेपर समझने पड़ेंगे। उसके लिए अलग से एक वीडियो मैं आपके लिए बना के लेके आऊँगा जिसमें एनालिसिस करके देखेंगे हम कि प्रीवियस ईयर के पेपर्स का क्या है, और उसके बाद हम अपनी preparation शुरू कर देंगे from the month of May. So इन सारी चीज़ों के लिए वी विल बी सेइंग कि हमें सबसे पहले इसका फॉर्म भरना है, स्टार्टिंग डेट, लास्ट डेट क्या है उसको देखना है। Date of examination is six August, somewhere around एक महीना पहले आपके सीडीएस के एग्जाम से। तो जो बच्चे चाहे सीडीएस की प्रिपरेशंस कर रहे हैं, चाहे let it be the AFCAT की प्रिपरेशन कर रहे हैं, किसी भी चीज़ की प्रिपरेशंस कर रहे हैं, मेरा उनके लिए सजेशन ये है कि हमें UPSC CAPF का फॉर्म भरना है। CAPF के लिए अगर हम तैयारियां कर रहे हैं, I can assure you CDS आपका आराम से निकलेगा। तो जितने भी बच्चे हैं, those who are, uh, in this the age bracket, kindly apply for CAPF. It's a intermediary, इसको हम बीच का फॉर्म मानते हैं। जैसे सीडीएस है, सीडीएस के ऊपर हमारे पास आईएएस आ जाएगा, आईएएस और सीडीएस के बीच में एक जो लिंकिंग लेयर है that is a CAPF का exam on the level of toughness. तो CAPF के लिए हम अभी नोटिफिकेशन की बात कर रहे हैं। I hope, uh, आप सारे अवेयर होंगे। I hope कि आप सबके लिए वीडियो फायदेमंद होगा। क्विकली स्टार्ट करते हैं दोस्तों इसको। अब अगर मैं नोटिफिकेशन की मैं बात करूं तो दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करता हूं नोटिफिकेशन के अंदर, तो ये अगर हम इसको देखें तो हमारे पास आ, हाँ जी, last date for the submission मित्रों, लास्ट डेट है इसकी सिक्सटीन्थ। सिक्सटीन से पहले पहले इसका फॉर्म भर दीजिएगा। सिक्सटीन्थ लास्ट डेट है और लास्ट डेट के लिए वेट ना करिएगा क्योंकि ये यूपीएससी है तो इसके जितने भी सेंटर्स हैं वो जल्दी जल्दी भरना शुरू हो जाते हैं। तो सिक्सटीन से पहले पहले इस फॉर्म को भर दीजिएगा। कहाँ भरना है? UPSC online dot nic dot I N पे। एग्जाम कैसा है? फर्स्ट एग्जाम जो होता है इसका ऑब्जेक्टिव होता है, सेकंड पेपर जो होता है इसका सब्जेक्टिव होता है। और ये इसकी एग्जामिनेशन डेट क्या है? एग्जामिनेशन डेट है इसकी 2023 के सिक्स्थ ऑफ अगस्त को। एज लिमिट्स की मैं बात करता हूं, सबसे इंपॉर्टेंट बच्चे यही पूछते हैं कि सर मैं एलिजिबल हूं या नहीं हूं। एलिजिबिलिटी के लिए 20 से 25 के बीच में आप होने चाहिए फर्स्ट अगस्त 2023 के अकॉर्डिंग, यानी सेकेंड अगस्त 1998 से लेके फर्स्ट अगस्त 2003 के बीच बीच में बच्चे होने चाहिए। देखो ये जो मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ ये इनकी मैंने खुद इनकी जो नोटिफिकेशन आई है वहां से उठाई है। So if you have any kind of doubt आप वहां पे भी देख सकते हैं या फिर यहाँ पर भी देख लो यार। अब age limit those who are from scheduled caste, याद रखना, अ, जो डिफेंस है उसके अंदर रिजर्वेशन नहीं चलती, but those who belong from these categories उनके लिए गुड न्यूज़ है कि पाँच साल की, अ, जो रिजर्व जो एज लिमिट रिलैक्सेशन है वो S C and S T candidates के लिए है, थ्री इयर्स की ओ बी सीज के लिए है और फाइव इयर्स की सिविलियन सेंट्रल गवर्नमेंट सर्वेंट, जो सेंट्रल गवर्नमेंट की जो नौकरी कर रहे हैं उनके लिए भी पाँच साल की इसमें छूट है। मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या चाहिए इसके लिए? मिनिमम क्वालिफिकेशन चाहिए बैचलर्स डिग्री और 10% वैकेंसी जो है वो एक्स सर्विसमैन के लिए भी इन्होंने रखी हुई हैं। अब इसका ब्रेकअप अगर हम देखें कि इसके अंदर हमारे पास कौन-कौन सी, अ, डिफेंस सर्विसेज आती हैं, इसके अंदर हमारे पास बीएसएफ की 86 पोस्ट्स आ रही हैं असिस्टेंट कमांडेंट की, मित्रों सीआरपीएफ की 55, सीआईएसएफ की 91, आईटीबीपी की 60, एसएसबी की 30। कुल मिला के हमारे पास 322 वैकेंसीज हैं CAPF की जो इस साल निकली हैं। तो 322 वैकेंसीज काफ़ी ज़्यादा होती हैं दोस्तों अगर आप इसके लिए अप्लाई कर रहे हो। कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिन्होंने डायरेक्ट एसएसबी दी थी ऑफ, अ, सीडीएस, उनके लिए मैं बताना चाहूँगा कि यार बी और सी सर्टिफिकेट्स के लिए डिजायरेबल क्वालिफिकेशन है, इनकी कोई डायरेक्ट एसएसबी या डायरेक्ट इंटरव्यू नहीं होगा। Fees exempting female S C S T candidates, rest को दो सौ रुपये की फीस है, इसमें सिर्फ दो सौ रुपये में लाखों की नौकरी है ये। इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस, यहाँ पर ओटीआर प्रोफाइल जो आपका, आप जब आप भर दोगे उसके सेवन डेज तक वो ओटीआर प्रोफाइल आपका ओपन रहेगा, अगर किसी ने इसको चेंज करना है तो ठीक है। उसके बाद वो लॉक हो जाता है, उसके बाद इसको चेंज करना मुश्किल होता है। और अगर आपने एक बार फॉर्म भर दिया और फाइनलाइज कर दिया तो उसको आप, इन्होंने विड्रॉल की ऑप्शन इसमें नहीं दी है, ठीक है। So they are not allowed to be withdrawn.
सर्विस एलोकेशन इसकी कैसे होती है, जैसे मैंने आपको पिछली बार, पिछली वाली स्लाइड में बताया कि ये सारी की सारी हमारे पास पोस्ट सारी हैं, इन सारी की सारी पोस्ट में सर्विस एलोकेशन कैसी होती है on the basis of merit list and service preferences. ठीक है, अभी मेरिट लिस्ट और सर्विस प्रेफरेंसेस जो हैं ये कैसे उठेंगी, किस हिसाब से उठेंगी, मैरिज ये जो सॉरी, सर्विस प्रेफरेंसेस हैं ये सारी की सारी डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म, DAF कहते हैं हम उसको, डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म। जब आपका पेपर निकल जाएगा उसके बाद आप उसको खुद फिल करके दोगे तो उस टाइम पे आपको ये मिलेगा। ठीक है, आगे आ जाओ, रिटन एग्जामिनेशन सुबह, उसके बाद दूसरा पेपर शाम को, तो दो इनका पार्ट्स में होगा। पेपर वन ढाई सौ मार्क्स का है, पेपर टू दो सौ मार्क्स का है, नेगेटिव मार्किंग वन बाय थ्री है और इंटरव्यू केस में वन फिफ्टी मार्क्स हैं। इसके अलावा एक फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट भी होता है इनका। जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट है इसमें मेल और फीमेल्स को इसमें क्वालिफाई करना पड़ता है। हंड्रेड मीटर रेस जो है वो सिक्सटीन सेकेंड्स में करनी पड़ती है for male and for female it is for the eighteen seconds. Eight hundred metre race जो है थ्री मिनट्स फोर्टी फाइव सेकेंड्स और फीमेल के लिए है four minute forty five seconds. Long jump three point five metres तीन चांस दिए जाएँगे और तीन मीटर्स इनको दिए जाएगा गर्ल्स के लिए। शॉर्ट पुट 7.26 केजीज का शॉर्ट पुट होगा, 4.5 मीटर्स आपको उसको फेंकना है, तीन चांसेस मिलेंगे, इतना मुश्किल नहीं है। इसका मेडिकल अगर आप देख रहे हो तो बहुत ईजी इसका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होता है। इसके बाद इस पेपर के अंदर हमारे पास किन किन टॉपिक्स को इन्होंने कहा है कि वो उनसे पेपर लेंगे। जनरल मेंटल एबिलिटी, इसके अंदर logical reasoning, quantitative aptitude including numerical ability and data interpretation, general science, general awareness, scientific temper, comprehension, application of scientific phenomena of everyday observation, uh, and new areas of, imp-, uh, of importance like information technology, biotechnology and moreover environmental sciences, current event of national and international importance, उनके ऊपर यानी करंट अफेयर्स। उसके बाद Indian polity and economy, constitution of India, social system of India of, uh, and public administration, economic development in India, regional and international security issues, human rights including its indicators, history of India, social, economic, political aspects. This shall also include the areas of growth of nationalism. अब देखो इन्होंने यार मित्रों इतना सा इतना सा एक लाइन लिख के दे दी कि history will include social, economic, political aspect. This also include the areas of growth of nationalism and freedom movement. अगर आप इसको वैसे अगर कहीं ना कहीं अगर देखने की कोशिश करोगे बहुत बड़ा टॉपिक बन जाता है देने को, तो इन्होंने एक लाइन में इसको ख़त्म कर दिया। Art, architecture, ancient, medieval, modern, सारी चीज़ें इसी के अंदर social, economic and political aspect के अंदर ख़त्म हो जाता है। इंडिया एंड द वर्ल्ड, physical, socio economic aspects, geography pertaining to the India and the world. बस सिर्फ इतना सही है, ठीक है। तो एक लाइन की ज्योग्राफी है। अगर आप इसको देखते हो तो एक लाइन की ज्योग्राफी नहीं है, बहुत बड़ी ज्योग्राफी का Syllabus है। पेपर टू जो है उसको इन्होंने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। एक में आपके पास ऐसे क्वेश्चंस जो कि 80 मार्क्स तक के होंगे, ठीक है, हिंदी और English totalling 80 marks. Indicative topics कौन-कौन से हो सकते हैं? Modern Indian history specially from the freedom struggle, geography, polity, economy, knowledge of the security and human rights issue and analytical ability, comprehension, précis writing, other communication languages skills. ये to be attempted in the English 120 marks का ये होगा, 80 मार्क्स का ये होगा। और ये जो कॉम्प्रिहेंशन पैसेजेस हैं ये कहाँ से उठेंगे? कॉम्प्रिहेंशन पैसेजेस उठेंगे, प्रेसी राइटिंग जो उठेंगे वो simple English grammar, counter arguments, और ये सिंपल उसी की बात आएगी। तो यहाँ तक अगर हम देखें तो हमारे पास ये मिला के हमारे पास ये पूरा का पूरा Syllabus बना। सो, दोस्तों अगर हम देखें तो यहाँ पर हमारे पास एक चीज़ समझ आ गई, जहाँ पे हम आईएमए की तैयारियाँ कर रहे थे वो सारी की सारी mental ability and reasoning logical सब कुछ इसमें आ गया। हमारे पास जो जनरल साइंस की हम तैयारियाँ कर रहे थे वो सारा का सारा इसमें आ गया। मोर ओवर इसका जो लेवल होता है वो लेवल थोड़ा सा इससे हायर लेवल पे होता है, जो कि हमारा सीडीएस से ऊपर होगा, somewhere equivalent to IAS pre से थोड़ा सा नीचे होगा। So again I am requesting everyone जो कि ग्रेजुएट हैं वो सारे के सारे इसको भरिएगा। We will be jumping into it, हम इसकी तैयारियाँ करेंगे, जी खोल के ताबड़तोड़ तरीके से इसकी तैयारियाँ करेंगे और इसको भी हम क्वालिफाई करेंगे और इसके भी हम वैसे ही रिजल्ट लेके आएँगे जैसे हमारे बाकी पेपर्स के C D S AFCAT के रिजल्ट्स आए हैं। उसके लिए हम डेली टू डेली इसको अपडेट भी करते जाएँगे अपने इसको ग्रुप को। और I would request everyone start preparing. हमारे पास सी डी एस निकल चुका है फर्स्ट, AFCAT हमारा निकल चुका है first, now we are into the CAPF. CAPF 4 अगस्त को पेपर है आपका, तकरीबन तकरीबन 3 सितंबर को NDA का पेपर है। 4 अगस्त तक वी विल ट्राई कि हमारा जितना भी Syllabus है वो सारा का सारा Syllabus 4 अगस्त तक हम ख़त्म कर दें। 4 अगस्त तक हमारा अगर Syllabus ख़त्म हो जाता है, we will be in a position, in a commanding position कि एक महीने के लिए we will be giving the test series. इस एक महीने में from fourth August to six September CDS की हम बहुत अच्छी तैयारियां कर चुके होंगे। मीनवाइल मैथ्स एंड ऑल के लिए AFCAT बीच में आ रहा है, AFCAT कहीं ना कहीं अगस्त मिड में या अगस्त लास्ट में आएगा। सो, अगर आप देख रहे हो पूरा एग्जाम पैक्ड हमारे 3-4 महीने रहने वाले हैं। डिफेंस से रिलेटेड हमारे पास बहुत एग्जाम्स आए हैं। अभी हमारे पास कोस्ट गार्ड का भी आएगा एक एग्जाम, उसकी नोटिफिकेशन एंड डेट्स जैसी आएंगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। एक चीज़ याद रखिएगा दोस्तों, हमें यूनिफॉर्म चाहिए चाहे वो जिस मर्जी कलर में हो। Either it could be olive green, either it could be sky blue, either it could be white और either it could be खाकी। हमें यूनिफॉर्म से मतलब है, जिस मर्जी कलर में आए।
इसके लिए हम प्रिपेयर करेंगे और इसके लिए हम यूपीएससी निकालेंगे। दोस्तों, prepare well, all the very best. जय हिंद, जय भारत।